यूपी के फिरोजाबाद के एक सरकारी होस्पिटल में उस वक्त हरकंप मच गया जब लेडी एस्डियम अचानक निरिक्षिन करने पहुँच गई बकायदा इस्डियम मैडम घूंघट में मरीज बन कर जब पहुँची तो डॉक्टर से लेकर मेडिकल ओफिसर्स तक के पसी ने छूड़ गया लेडी ओफिसर की इस तो एक्षिन की प्रसंसा हर तरफ हो रही है और चक निरिक्षिन करने पहुँची आई एस कृती फिरोजाबाद के अस्पताल में अकेले ही पहुँच गई इस दोरान उनके साथ ना कोई अधिकारी था और ना ही उनकी कोई सरकारी गारी थी वो बिलकुल आम मरीज की तरह ही परचा खटा कर और लाइन में लगकर अस्पताल पहुँची थी इस दोरान उन्होंने क्या बताया सुनिये जी मेरे पास एक शिकायत प्राप्त हुई थी दीदम मही हॉस्पिटल के संबंध में कि वहाँ पे उत्ते के काटने के बाद जो इंजेक्शन लगाये जाते हैं जब हम वहाँ पे अपना इंतजार कर रहे थे दॉक्टर का और डॉक्टर प्रेजेंट नहीं थे जिसकी वज़ा से बहुत अपरात अफ्रीम जी हुई थी कुछ लोगों की वहाँ पे इसक नेजर थे पिर भी वह उस्पिटल में नहीं पाए गए थे इसके अलावा वहाँ पे दवाईया जो थी लगभग आधा स्टॉक वहाँ एक्सपायर था जब हम पहुचे और जो विवस्थाए थी साफ सफाई की वह भी मेंटें नहीं थी इंजेक्शन भी सही धन से बिठाल के प्रॉपर नहीं लगाए जा रहे थे इसी भी प्रकार से एक जन सेवा के भाव से कारे नहीं हो रहा था तो इन्हीं सारी चीजों को हम नोट करके लाएं और इस पे हम कारवाई कर रहे हैं सब्सक्राइब की घूंगट वाली तस्वीर सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रही है ऐसे में लोग मैडम के बारे में जानना चाहते हैं तो बता दे इस लेडी ओफिसर का नाम है आई-एस कृति राज उन्हें ऑस्पिटल के बारे में लापरवाही की जानकारी मिलने पर आई-एस कृति ने ऐसा एक्शन लिया अपने इस एक्शन से कृति राज हर तरफ चर्चा में हैं मेरिया रिपोर्ट्स के मताबिक फिरोजाबाद में स्ट्यम के पत पर तैनाथ कृति राज यूपी एसी 2020 बैच की अधिकारी है वो यूपी कैडर में बतोर आई-एस आफि है स्कूलिंग भी उन्होंने जहांसी से ही की कृति ने कंप्यूटर साइंस में बीटे किया है दोहजार पीस में यूपी एसी एक्जाम में कृतिक राज को 106 राइंग प्राप्थ हुआ था टाइम्स नौन भारत डिश्टल की रिपोर्ट झाल